Hello friend, welcome to Knowledge IQ Abhishek. मैं अभिषेक आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Knowledge IQ Abhishek में। और फ्रेंड, जैसा कि वीडियो के थंबनेल से आप सभी को दिख रहा होगा, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं the platform Publication की रेलवे NTPC की टेस्ट सीरीज़। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ऑफलाइन टेस्ट सीरीज़ के 20 टेस्ट दे रखे हैं जो कि प्लेटफॉर्म के हैं। काफ़ी फेमस बिहार का यहाँ पे पब्लिकेशन है, जो कि काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है इसे यूज़ करते हैं। उसी का रिव्यू लेकर आपके सामने वीडियो लेकर आया हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं अभिषेक इस वीडियो का रिव्यू स्टार्ट करते हैं। तो रिव्यू स्टार्ट करने से पहले आपको इंपॉर्टेंट कुछ इस बुक के बारे में बता देता हूँ, क्योंकि काफ़ी लोगों के मन में रहता है कि रुक्मणी की बुक जो होती है काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। जी हाँ, इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती हैं, कुछ इसमें छोटी मोटी कमियाँ भी होती हैं, वो भी मैं बताऊँगा कि इस बुक के अंदर क्या कमियाँ होती हैं और क्या अच्छाइयाँ होती हैं। तो यहाँ पे आप सबसे पहले देख सकते हैं, यहाँ पर ट्वेंटी सेट की आपकी बुक है। सबसे बढ़िया चीज़ है ये देख सकते हैं, दोनों लैंग्वेज में आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मिलेगी। तो जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं उन्हें भी कोई दिक्कत नहीं है, और साथ साथ जो हिंदी मीडियम वाले हैं उनके लिए भी यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, जो काफ़ी अच्छा मुझे लगा इसमें कि दोनों इसमें दे रखा है। साथ साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे जो भी आपकी NTPC की पोस्ट है यहाँ पर दे रखी है कि कौन कौन सी NTPC की पोस्ट होती है जो कि इसके अंदर आपको दे रखी है। और इस तरीके से आपका यहाँ पर देखिए स्क्रैच कूपन भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्राइस यहाँ पे नाइन्टी एट रुपीज़ है, जो कि आपको ऑनलाइन थोड़ा सा महंगा पड़ सकता है। अगर आप ऑफलाइन परचेस करेंगे तो आपको सस्ता पड़ेगा। तो इसका बुक का पहले आपको बेसिक दिखा देता हूँ। देखिए ज़्यादा मोटी बुक नहीं है, हैंडी बुक है, तो बुक में आपको कुछ ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, बैक से भी आपको दिखाता हूँ। बैक में देखिए और भी रेलवे की जो भी बुक्स आती हैं उसके बारे में यहाँ पर दे रखा है, बाकी सब कुछ यहाँ पर दे रखा है। अब हम बुक के अंदर देखते हैं कि इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर कवर करे गए हैं। तो आप लोग को दिखाता हूँ बुक के अंदर। देखिए सबसे पहले यहाँ पर जो पेज आता है उसमें आपको कंटेंट में दे रखा है कि आपके टोटल यहाँ पर ट्वेंटी टेस्ट जो है टेस्ट सीरीज़ के रूप में दे रखे हैं, जिसे आप ऑफलाइन आराम से लगा सकते हैं और आपकी प्रैक्टिस जो है अच्छी हो जाएगी। आगे हम वीडियो में देखेंगे क्या क्वेश्चंस का लेवल जो है अप टू मार्क है NTPC के लिए, क्या इसमें जीके को अच्छे से दे रखा है, ब्रीफली एक्सप्लेन है, क्या क्या चीज़ है वो भी हम आगे इसमें आपको देखेंगे। तो बाकी हम इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और कुछ दिखाता हूँ आपको। देखिए टेस्ट सीरीज़ जो आपको दे रखी है यहाँ पे इस तरीके से काफ़ी अच्छा इसका जो पेज है वो भी अच्छा है, ताकि आपकी बुक फटेगी नहीं, आपको पढ़ने में ईजी रहेगी। और टोटल मिला के आप देख सकते हैं यहाँ पर जो क्वेश्चंस हैं यहाँ पे इस तरीके से दे रखे हैं। तो क्वेश्चंस का लेवल मैंने जब इसको बुक को काफ़ी एनालिसिस करा और इसके बुक के बारे में जाना तो मुझे ऐसा लगा कि क्वेश्चंस का जो मैथ का लेवल है वो ठीक ठाक है, मतलब ईजी टू मॉडरेट लेवल का आप मानेंगे, बहुत हार्ड लेवल के यहाँ पे क्वेश्चन नहीं दे रखे हैं। और वैसे भी आपके NTPC में ज़्यादा हार्ड लेवल के क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चंस का लेवल ईजी टू मॉडरेट है। और अगर आपको और एडवांस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है तो आप और जो भी बुक्स हैं जैसे कि राकेश यादव हो गई या किरण की हो गई या कोई भी बुक आप परचेस करके उससे क्वेश्चंस को लेवल को बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चंस का मैथ का लेवल ठीक ठाक है, आप लोग यहाँ से आराम से प्रैक्टिस कर सकते हैं। और इसमें जो क्वेश्चंस को मैथ में एक दिक्कत ये लगी कि क्वेश्चंस को आपको एक बार दिखाता हूँ इंपॉर्टेंट चीज़ कि क्वेश्चन को बहुत लॉन्ग मेथड से यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा टाइम टेकिंग हो सकता है। अगर जिस जिसको भी शॉर्ट ट्रिक्स वगैरह आती हैं तो वो अपनी ट्रिक से क्वेश्चंस को कर सकता है, क्योंकि इस तरीके से क्वेश्चन करने में उसको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। मेथड ठीक होता है कि आपको लॉन्ग मेथड भी आना चाहिए, लेकिन पेपर में टाइम कम रहता है तो उसके लिए आपको शॉर्ट मेथड से भी क्वेश्चंस करने आने चाहिए। तो उसके लिए आपको अपने नोट्स या जो भी आपने बुक्स पढ़ रखी हैं उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे तैयारी करनी होगी। तो मैथ के अंदर थोड़ा सा मुझे यहाँ पर दिक्कत नज़र आई।
और साथ साथ आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मैथ का क्वेश्चंस का लेवल होने के बाद यहाँ पर आपके जो है बीच में आपके जो स्टार्ट हो जाएंगे वो आपके फिजिक्स केमिस्ट्री के क्वेश्चंस हैं, जो कि काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं, जो भी आपके प्रीवियस ईयर में आए हैं वो भी इन्होंने काफ़ी सारे क्वेश्चंस इस बुक के अंदर डाले गए हैं। NTPC के जो पिछले साइट्स हैं उनके भी काफ़ी सारे यहाँ पर क्वेश्चंस यहाँ पर दिए गए हैं। तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है, अच्छी चीज़ लगी। और साथ साथ आपको बताता हूँ इसके अंदर जो आपका जीएस का पोर्शन है वो भी आपका जीएफ का पोर्शन के क्वेश्चन जो है स्टैटिक का पोर्शन अच्छे से कवर किया है। लेकिन करंट अफेयर्स के पोर्शन के लिए फ्रेंड्स आपको एक नई बुक खरीदनी पड़ेगी, क्योंकि इसके अंदर जो करंट अफेयर्स है वो पुराना दे रखा है। तो आपको करंट अफेयर्स खरीदने के लिए कोई भी मैगजीन परचेज कर सकते हैं या ऑनलाइन जो भी आपके जिस भी चैनल से पढ़ते हैं वहाँ से आप लोग इसकी पढ़ाई कर सकते हैं। बाकी इसमें सबसे अच्छी बात लगी कि जो इसमें समझाने का तरीका है जीएस का, उसमें काफ़ी अच्छे से मतलब आप देख सकते हैं कि मतलब हर एक लाइन को मतलब हर एक क्वेश्चन को ब्रीफली एक्सप्लेन किया गया है, जो कि इस बुक को काफ़ी अच्छा बनाती है। तो कुछ कमी भी है, कुछ अच्छाइयाँ भी हैं। तो बुक में आप देख सकते हैं क्वेश्चंस को अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है, ताकि आपको वो चीज़ जो है उसके साथ साथ एक ऑब्जेक्टिव से आप चार ऑब्जेक्टिव भी कवर कर सकें, ये इस बुक का मोटिव है। तो मैथ्स के पोर्शन में थोड़ी सी मुझे दिक्कत लगी, लेकिन ये जो साइंस का पोर्शन है काफ़ी अच्छा है, ईजी टू मॉडरेट क्वेश्चन है। इसी तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं आगे भी टेस्ट सीरीज टू आ जाएगी और आगे मैं देखूंगा तो इसी तरीके से लास्ट तक टेस्ट आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। टोटल काफ़ी सारे टेस्ट आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ग्यारह बारह, इसी तरीके से टोटल यहाँ देख सकते हैं आप ट्वेंटी टेस्ट यहाँ पर आपके आ जाएंगे, जो कि आपके लिए अच्छा खासा प्रैक्टिस कराने के लिए काफ़ी हैं। तो आप लोग के लिए अच्छी सी प्रैक्टिस हो जाएगी, इसमें आप लोग को ज़्यादा दिक्कत भी नहीं आएगी, बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन भी आपको मिल जाएंगे। लेकिन करंट अफेयर्स के लिए भी आपको अच्छी बुक खरीदनी होगी, और अगर आपको मैथ्स के अच्छे क्वेश्चन लगाने हैं तो एक अच्छी बुक आप खरीद सकते हैं, और साथ साथ इससे भी आप आराम से प्रैक्टिस कर सकते हैं। आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है ये बुक। मैं ये कहूँगा कि अगर आप लोग NTPC की प्रिपरेशन कर रहे हैं या आपके पास समय कम है तो आप इस बुक को खरीद सकते हैं, और कम से कम जो है इसमें से बीस में से दस से बारह टेस्ट भी लगा सकते हैं। अगर आपका पेपर जो है एक हफ्ते या वीक के अंदर है तो आप ज़रूर लगा के जाएँ। काफ़ी अच्छी बुक आप लोग इसे खरीद सकते हैं। आशा करता हूँ आप लोग को ये बुक का रिव्यू पसंद आया होगा, और अगर आपको कोई अदर बुक का भी रिव्यू करवाना है तो आप कमेंट में ज़रूर मुझे बताएं, मैं बुक्स बुक का रिव्यू ज़रूर करूँगा। और साथ साथ आपको इसमें इंपॉर्टेंट कोई भी बात अगर मुझसे पूछनी है तो आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप जाके टेलीग्राम में जाकर आप लोग जो है वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं अभिषेक इसी तरीके की लेटेस्ट वीडियो और लेटेस्ट अपडेट के साथ आपके साथ फिर मिलूंगा। तब तक के लिए thank you so much friends.